हेलो स्टूडेंट्स, आज हम अपना सेवेंथ चैप्टर देखेंगे जिसका नाम है तृतीयक और चतुर्थक क्रियाएँ। इसे स्टार्ट करने से पहले यहाँ पे आप देखिए कुछ क्रियाओं के नाम लिखे हैं, जैसे फसलोत्पादन, वस्त्र निर्माण, प्लास्टिक की वस्तु का निर्माण, लौह इस्पात, शिक्षा प्राप्त करना, कानूनी सलाह और स्वास्थ्य संबंधी सलाह। तो ये सारे जो है एक कुछ उदाहरण है हमारे समाज में व्याप्त जो क्रियाकलाप है उनका। तो इसमें से हम फर्स्ट देख रहे हैं फसलोत्पादन। फसलोत्पादन में क्या हो रहा है, हम विभिन्न प्रकार की फसलें पैदा कर रहे हैं, जैसे गेहूं बना रहे हैं, इसमें हम गेहूं या कपास का हम प्रोडक्शन कर रहे हैं। वस्त्र निर्माण में सपोज सूती वस्त्र का निर्माण कर रहे हैं। प्लास्टिक की वस्तु बनाने में सपोज टोकरी बना रहे हैं प्लास्टिक की ही। लोहा इस्पात में सपोज हम लोहे की कील की बात कर रहे हैं, हम लोहे के द्वारा निर्मित कील की बात कर रहे हैं। शिक्षा प्राप्त करने में हमें क्या हो रहा है, ज्ञान प्राप्त हो रहा है। कानूनी सलाह क्या है, ये सलाह ही है एक प्रकार की, और स्वास्थ्य संबंधी सलाह भी सलाह है। तो हम क्या देख रहे हैं, इसमें से कुछ वस्तुएं या कुछ सेवाएँ ऐसी जिसको हम देख भी पा रहे हैं और जिसमें हम जिसको टच भी कर सकते हैं, जैसे गेहूं, कपास, सूती वस्त्र, टोकरी, लोहे की कील, इन सब चीज़ों को क्या कर रहे हैं हम देख पाते हैं और इसको हम छू भी पाते हैं। जबकि अगर जो हमारे टीचर्स हमें ज्ञान दे रहे हैं, क्या हम उसे छू पा रहे हैं? नहीं छू पा रहे हैं। अगर कोई लॉयर हमें कोई सलाह दे रहा है उसे भी हम छू नहीं पा रहे, वरन क्या हो रहा है, सिर्फ महसूस कर रहे हैं या सुन रहे हैं। वैसे डॉक्टर्स अगर हमें कोई स्वास्थ्य संबंधी कोई सलाह दे रहा है तो उसको भी हम क्या करते हैं, केवल सुन पाते हैं। यानी कुछ सेवाएं ऐसी हैं जिनको हम देख पा रहे हैं और सुन पा रहे हैं, और कुछ सेवाएं ऐसी हैं जिनको हम सिर्फ महसूस कर रहे हैं, इनको हम देख भी पा रहे हैं, छू भी पा रहे हैं। यानी इसमें क्या हो रहा है, मूर्त वस्तुओं का प्रोडक्शन हो रहा है, और इसमें जो हो रहा है वो अमूर्त हो रहा है। ये दो बेसिक अंतर हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि जो अमूर्त वाला सेक्टर है, ये वाला सेक्टर, ये बेसिकली क्या हो रहा है हमारा, सेवाओं पे आधारित है। तो वे क्रियाकलाप जो सेवाओं से संबंधित होते हैं वो कहलाते हैं हमारे तृतीय क्रियाकलाप। दूसरी चीज़, ये जो तृतीय क्रियाकलाप होती हैं वो अमूर्त सेवाएं हमें प्रदान करते हैं, या तृतीय क्रियाकलापों में अमूर्त वस्तुओं का या सेवाओं का प्रोडक्शन होता है। जो तृतीय क्रियाकलाप होते हैं ये प्रायः ज्ञान पे आधारित होते हैं, और तृतीय क्रियाकलाप जो होते हैं वो विकसित देशों में बहुत ज़्यादा मात्रा में देखने को मिलते हैं।
तो ओवरऑल हमने क्या देखा, तृतीय क्रियाकलाप वो होंगे जिनमें अमूर्त वस्तुओं का या सेवाओं का प्रोडक्शन होता है, और तृतीय क्रियाकलाप वे क्रियाकलाप होते हैं जो विकसित देशों में देखने को मिलते हैं। अब हम ये देखेंगे कि जो तृतीय क्रियाकलाप हैं इसके कुछ उदाहरण हैं कि इसके अंतर्गत किन-किन लोगों को या किन-किन लोगों की सेवाओं को शामिल किया जाता है। तो जैसे इसमें एक हम देखेंगे अध्यापक है, अध्यापक को इसमें शामिल करेंगे, वकील को इसमें शामिल करते हैं, डॉक्टर्स को इसमें शामिल करते हैं, ये इसमें शामिल करते हैं। एक इसमें चीज़ और हम देख रहे हैं, जो ये तृतीय सेक्टर के है या जिसे हम सेवा सेक्टर भी कहते हैं, इसमें हम किसी भी प्रकार की सेवा को प्राप्त करने के लिए भुगतान अवश्य करेंगे, कोई ना कोई राशि का या कुछ ना कुछ मात्र धन का भुगतान इसमें किया जाता है। जैसे अगर हम विद्यालय में जाते हैं और वहाँ हम शिक्षा प्राप्त करते हैं तो वहाँ पे हम देते हैं फीस का भुगतान करते हैं वहाँ पे। सेम चीज़ वकील के वहाँ जाते हैं, कोई सलाह उनसे लेते हैं तो भी हम फीस का भुगतान करते हैं। स्वास्थ्य संबंधी कोई सलाह डॉक्टर से लेते हैं तो वहाँ भी हम फीस को देते हैं। यानी ये जो सेवा सेक्टर है इसमें हमें सेवाएँ भुगतान के माध्यम से प्राप्त होती हैं। फिर ये जो व्यक्ति हमने आपको बताया, अध्यापक, वकील और डॉक्टर, इनको जब ये हमें अपनी सेवाएँ देते हैं तो इनको अपनी सेवा प्रदान करने के रूप में वेतन प्रदान किया जाता है। ये मेन चीज़ें इसमें है। क्या चीज़ हो गई अब ओवरऑल क्या देखा हमने, तृतीय क्रियाएं वे क्रियाएं होती हैं जो हमें अमूर्त सेवाएं प्रदान करती हैं, जिसमें सेवाएं प्राप्त करने के लिए हमें भुगतान की आवश्यकता होती है, और जो लोग हमें सेवाएं प्रदान कर रहे हैं उन्हें वेतन प्रदान किया जाता है। जो तृतीय और द्वितीय क्रिया की अगर हम बात करते हैं तो इसमें एक और बहुत महत्वपूर्ण अंतर है कि द्वितीय जो क्रियाकलाप होता है उसमें हम क्या कर रहे हैं, मशीन या फैक्ट्री के माध्यम से उत्पादन करते हैं। द्वितीय की बात हम कर रहे हैं, सेकंड वाले सेक्टर में क्या करते हैं, मशीन या फैक्ट्री के माध्यम से अपना उत्पादन कार्य करते हैं, प्रोडक्शन कार्य करते हैं। जबकि जो थर्ड वाला सेक्टर है इसमें प्रोडक्शन होता है व्यक्ति की कुशलता पे डिपेंडेंट, व्यक्ति की कुशलता या व्यक्ति के ज्ञान पे सारा प्रोडक्शन कार्य होता है। तो ये मेन अंतर हो गया द्वितीय वाले में और तृतीय में। द्वितीय में मशीन और फैक्ट्री से उत्पादन हो रहा है और तृतीय में व्यक्ति की जो कुशलता और जो ज्ञान है वो उत्पादन को सबसे ज़्यादा प्रभावित करता है। हमारी तृतीय क्रियाकलाप के उदाहरण हमने यहाँ पे लिखे हुए हैं, जिसमें व्यापार, वाणिज्य, परिवहन सेवा, संचार, मनोरंजन, प्रशासनिक सेवाएं, पर्यटन और चिकित्सा पर्यटन को देखा जा रहा है। तो इसमें से हम देखेंगे पहला वाला व्यापार व वाणिज्य को हम पहले लेते हैं।
ये क्या है? जैसा कि हमें मालूम है, व्यापार का अर्थ होता है क्रय या विक्रय करना। तो जो लोग व्यापार करते हैं वो लोग तृतीय क्रियाकलाप के एक अच्छे उदाहरण हैं। हम ये देखते हैं कि व्यक्ति बाजार जाके वस्तु का क्रय और विक्रय करता है, तो ये जो क्रियाएं होती हैं वो व्यापार कहलाती हैं। अब जो ये व्यापार होता है ये प्रायः दो क्षेत्रों में किया जाता है। व्यापार के जो दो प्रमुख क्षेत्र हैं, क्षेत्र मीन्स कहाँ कहाँ पे किया जा सकता है, एक तो किया जा सकता है शहरी क्षेत्र में व्यापार और एक किया जा सकता है ग्रामीण क्षेत्रों में। हम ये देखते हैं कि शहरों में क्या देखते हैं हम, बड़े-बड़े मॉल्स हम देखते हैं, कई दुकानें हम देखते हैं जहाँ से हम लोग अपनी आवश्यकता की जो वस्तुएं हैं उनको लेके आते हैं। लेकिन गांवों में क्या होता है कि सामान खरीदने और बेचने के लिए कुछ लिमिटेड क्षेत्र होते हैं या केंद्र होते हैं। तो ऐसे केंद्र जो ग्रामीण लोगों की आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं उन्हें कहते हैं ग्रामीण विपणन केंद्र। ये ग्रामीण विपणन केंद्र कौन से हो गए? ऐसे केंद्र जो ग्रामीण क्षेत्र के लोगों की आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं, जहाँ पे ग्रामीण लोग अपना आवश्यकताओं की जो भी वस्तु उन्हें चाहिए जाके उसको खरीद के लाते हैं, वो कहलाते हैं ग्रामीण विपणन केंद्र। अब हम ये देखते हैं कि किसी भी बाजार में व्यापार व्यापारियों के माध्यम से किया जाता है। तो व्यापारी जो होते हैं वो दो प्रकार के से वस्तुओं को बेचते हैं, एक तो थोक और दूसरा फुटकर। व्यापारी दो प्रकार के हो सकते हैं, थोक व्यापारी और फुटकर व्यापारी। तो थोक व्यापारी क्या होते हैं और फुटकर क्या व्यापारी कौन होते हैं देखते हैं। थोक व्यापारी जो होते हैं वो मंडियों में सामान बेचते हैं। <clears throat> ये लोग मंडी में अपना सामान जाके बेचते हैं। और फुटकर व्यापारी क्या होते हैं, वो डोर टू डोर जाते हैं या रेहड़ी लगाते हैं। डोर टू डोर जाके या रेहड़ी लगा के फुटकर व्यापारी अपने सामान को बेचते हैं।